नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। भारत से पाकिस्तान गई अंजू चार महीने और आठ दिन का लंबा वक्त गुजारने के बाद वापस भारत लौट चुकी है। अंजू फिलहाल दिल्ली में रह रही है और अरविंद के साथ उसने तलाक की अर्जी भी दाखिल कर दी है। आपको बता दें कि हाल ही में अंजू अपने बच्चों के साथ दिल्ली में एक किराए के मकान पर रह रही है और इसी के साथ वह एक वर्क फ्रॉम होम की प्राइवेट जॉब भी कर रही है। अंजू ने बताया कि वह नेटवर्क मार्केटिंग का आगे आने वाले वक्त में बिजनेस करना चाहती है। उसको इस बिजनेस के बारे में अच्छी खासी समझ है। अंजू से सवाल किया गया कि क्या वह Nasrullah के जाल में फंसकर पाकिस्तान गई, तो उसने कहा कि Nasrullah मुझे फेसबुक वीडियो कॉल के माध्यम से पाकिस्तान के इलाके दिखाता था। मुझे पाकिस्तान की पहाड़ियां और घाटियां काफ़ी पसंद आई और मैं अपनी मर्जी से पाकिस्तान गई थी। इसी पर अंजू ने आगे कहते हुए कहा कि मैं Nasrullah से प्यार भी करती थी, Nasrullah को अपना दोस्त समझती थी और पाकिस्तान के लोग बड़े अच्छे हैं। उन्होंने मेरा खुलकर स्वागत किया और दिल खोलकर मुझे सम्मान दिया। इसके अलावा आपको बता दें कि Nasrullah से निकाह करने के बाद अंजू को वहां ढेरों गिफ्ट मिले थे। अंजू को वहां किसी ने प्लॉट भी गिफ्ट किया था और वहीं रहने की अपील भी की थी, लेकिन अंजू ने कहा कि मेरे बच्चों के बिना मेरा दिल नहीं लग रहा था, मैं ज़्यादा वक्त तक घूमना चाहती थी, लेकिन मैंने सिर्फ तीन महीने ही अपना वीज़ा एक्सटेंड करवाया था। आपको बता दें कि अंजू राजस्थान के भिवाड़ी की रहने वाली है और वह एक ईसाई धर्म से संबंध रखती है। इसके अलावा Nasrullah से निकाह करने के बाद अंजू ने अपना नाम फातिमा रख लिया था और वह अपने आप को एक तरीके से Nasrullah की दोस्त बताती थी। इसके अलावा आपको बता दें कि अंजू लगातार Nasrullah से अब भी बातें कर रही है और वह Nasrullah को भारत बुलाने की कोशिश कर रही है। अंजू का कहना है कि वह भारत में Nasrullah को बुलाकर यहीं पर रहना चाहती है और उसके बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए काम करना चाहती है। वहीं दूसरी तरफ Nasrullah भी अंजू के बच्चों को यहां पर स्वीकार करने के लिए तैयार है और उसने कहा है कि आने वाले वक्त में मैं जल्द ही भारत आऊंगा और अंजू व उसके बच्चों से मुलाकात करूंगा। तो फिलहाल देखना यह है कि अंजू अब क्या कदम उठाती है और क्या उसकी आगे की पूरी कार्यवाही रहती है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।